NAGPUR के सदर स्थित नई बस्ती परिसर में पारिवारिक विवाद के चलते अपनी सास पर जानलेवा हमला करने वाले दामाद को न्यायालय ने दोषी करार देते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। सजायाफ्ता का नाम नारा निवासी धर्मेंद्र साहू है। जानकारी के अनुसार कैटरिंग व्यवसायी धर्मेंद्र ने वर्ष 2015 में नई बस्ती निवासी अंतकला की बेटी के साथ प्रेम विवाह किया था। इस बीच लगातार हो रहे विवादों से तंग आकर धर्मेंद्र की पत्नी अपने मायके नई बस्ती आ गई। इधर धर्मेंद्र को लग रहा था कि उसकी सास की वजह से उसकी पत्नी घर वापस नहीं आ रही है। इस कारण 3 नवंबर की दोपहर धर्मेंद्र अपनी सास अंतकला के घर गया और गाली गलौज करते हुए आंख में मिर्ची पाउडर झोंककर पेट में चाकू से वार कर फरार हो गया। पुलिस ने मामला दर्ज कर धर्मेंद्र को गिरफ्तार किया था। तत्कालीन सब इंस्पेक्टर कृष्णा पुल्लीवाड़ ने प्रकरण की जांच कर न्यायालय में आरोप पत्र दायर किया। अतिरिक्त जिला व सत्र न्यायाधीश एम बी देशपांडे की अदालत में प्रकरण की सुनवाई हुई। वकील पंकज तपासे आरोप सिद्ध करने में कामयाब हुए। बतौर पैरवी अधिकारी हेड कांस्टेबल विशाल नानोकर, किरण और रजनी ने कामकाज संभाला।
लेटेस्ट अपडेट्स के लिए powerofonenews को फॉलो कीजिए।